नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर आप लोगों का मेरी इस नई वीडियो में स्वागत है। और दोस्तों, गर्मियाँ जैसा कि आप लोग जानते हैं बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी है, तो मैं एक छोटा सा फ़ैन ढूंढ रहा था ऑनलाइन, तो मुझे अमेजन पे ये मिला और इसको मैंने बाय किया है। ये एक छोटा सा बहुत ही कम बजट में फ़ैन मिल जाता है जो कि ऑनलाइन मैंने परचेज किया है। और आज की इस वीडियो में आप लोगों को इसी फ़ैन के बारे में बताने वाला हूँ। अगर आप लोग भी कोई छोटा सा फ़ैन खरीदने की सोच रहे हैं जो कि सिंगल पर्सन के लिए है, उससे ज़्यादा कुछ नहीं है, तो सिंगल पर्सन के लिए आपको जो है ठंडी हवा दे पाएगा और इसके अंदर और भी कई सारे फीचर्स देखने को मिलते हैं। तो ओवरऑल देखता हूं मैं ये कैसा परफॉर्म करता है, क्या-क्या चीजें यहाँ पर मिल जाती है और सारी चीजों की बात करूंगा जो कि इसमें हमें दी गई है। तो चलिए जल्दी से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलती रहे। सो ये आपको मैं नज़दीक से ये फ़ैन दिखा रहा हूँ, कुछ इस तरीके का ये फ़ैन दिखाई देता है। तो इसके फीचर्स के बारे में बात करने से पहले मैं सबसे पहले इसकी प्राइसिंग की बात कर लेता हूँ कि कितने में मैंने इस वाले फ़ैन को परचेज़ किया है। तो ये आपको ऑनलाइन जो है बहुत अलग-अलग रेट्स में देखने को मिल जाएगा, कहीं पर 1800, कहीं पर 2000, कहीं पर 3000 और कहीं पर 4000 रुपये में भी ये देखने को मिलेगा। बट मैंने इसको परचेज़ किया है 1500 रुपये में। तो आप लोगों को अगर इस प्राइस पॉइंट पे मिलता है तो काफ़ी अच्छा ऑप्शन है, काफ़ी कम प्राइस है और इसमें आप इसको परचेज़ कर सकते हैं। बट परचेज़ करने से पहले आप ये वीडियो पूरी देख लें क्योंकि हम इसमें इसको टेस्ट करने वाले हैं और फिर मैं अपना ओपिनियन दूंगा कि आप लोगों को ये फ़ैन परचेज़ करना चाहिए या फिर नहीं। तो यहाँ आप लोग देखेंगे बीच में आपको यहाँ पर फ़ैन मिल जाता है जहाँ से आपको एयर आने वाला है। सो यहाँ पर फ़ैन का डायमेंशन आप लोग देख सकते हैं, कुछ इतना बड़ा डायमेंशन है और कितनी तेज़ हवा यहाँ पर ये देगा वो तो हम चेक करेंगे, उसके बाद हमें पता लगेगा। और ऊपर की साइड आप लोग देखेंगे तो काफ़ी सारे ऑप्शंस इसमें दिए गए हैं। फर्स्ट वाला जो ऑप्शन है यहाँ से आप फ़ैन की स्पीड को कंट्रोल कर पाएंगे, जो कि यहाँ पर थ्री लेवल ऑफ स्पीड हमें देखने को मिल जाता है। उसके बाद यहाँ पर आपको एक और बटन दिया गया है जिसके थ्रू यहाँ पर आप लोग देखेंगे यहाँ पर वाटर के लिए टैंक दिया गया है जिसमें 500 ml जो हम वाटर स्टोर कर सकते हैं। वाटर जो है वो यहाँ से स्प्रे करता है, जहाँ पर आप लोग देख पाएंगे पांच स्प्रे के यहाँ पर होल्स दिए गए हैं जो कि आप इस बटन से कंट्रोल कर पाएंगे। आप जब इस पर एक बार प्रेस करेंगे तो आपको सिंगल स्प्रे देखने को मिलेगा। आप दूसरी बार क्लिक करेंगे तो तीन स्प्रे जो है ऑन हो जाएंगे और तीसरी बार क्लिक करेंगे तो सारे के सारे स्प्रे चलेंगे और जो वाटर है वो स्प्रे के थ्रू इन वाले वेंट से बाहर आने वाला है। तीसरा ऑप्शन आपको लाइट का मिल जाता है, जो कि यहाँ पर डिफरेंट डिफरेंट लाइट के ऑप्शंस है। आप चाहें तो इसको अनेबल कर सकते हैं, यानी अगर आप रात को इसको चला रहे हैं तो ये एज अ लैंप भी आपका काम करेगा। काफ़ी लिटल यहाँ पर मतलब कि बहुत ही कम रोशनी देती है, ऐसा नहीं है कि बहुत ज़्यादा देती है, तो बहुत कम रोशनी यानी एज अ लैंप आपके काम करने वाला है। तो आपको लाइट अगर चाहिए तो आप डिफरेंट डिफरेंट लाइट ऑप्शंस है, आप उसको अनेबल करके रात को सो सकते हैं। और उसके बाद यहाँ पर लास्ट बटन दिया गया टाइमर का, आप लोग देख पा रहे होंगे। तो आप यहाँ पर टाइमर भी सेट कर सकते हैं कि आपको एक घंटे, दो घंटे, तीन घंटे, कितने घंटे इस फ़ैन को चलाना है और उसके बाद ये जो है ऑटोमेटिकली बंद हो जाएगा। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर ऑप्शंस मिल जाती है। और उसके बाद आप लोगों को बैक से मैं दिखा देता हूँ, तो बैक से कुछ इस तरीके का दिखाई देता है, यहाँ पर आप लोग देख पाएंगे। तो टाइप सी का पोर्ट है और फाइव what to ampere यहाँ पर आउटपुट आपको इसको देना है, उससे ये चलने वाला है। सबसे मेन बात आप लोगों को बता दूँ, यहाँ पर कोई भी बैटरी नहीं मिलती है, यानी ये बैटरी पावर्ड नहीं है। आपको डायरेक्टली जो है या तो अडॉप्टर के थ्रू कोई भी चार्जर आप यूज़ कर सकते हैं, उसके थ्रू आपको इसको पावर देना पड़ेगा, और या फिर आप चाहें तो पावर बैंक से भी इसको चला पाएंगे। इधर आप लोग देखेंगे टाइप सी का पोर्ट दिया गया है जहां से इसको पावर मिलती है, और इसकी जो केबल है वो अभी इसी टैंक के अंदर रखी हुई है जिसको अभी हम बाहर निकालते हैं। तो आप लोगों को मैं टैंक जो है ओपन करके दिखाता हूँ ऊपर से। तो यहाँ पर इस तरीके से ये टैंक मिल जाता है, इसको मैं ओपन कर लेता हूँ। तो ये देख सकते हैं टैंक ओपन हो गया है और ये टाइप सी का केबल है जो इसके साथ में मुझे यहाँ पर मिला है। इसको मैं बाहर निकालता हूँ और आपको इधर दिखाता हूँ। तो ये हमारा टैंक है जिसमें हम वाटर फिल करने वाले हैं, जो कि 500 ml तक इसमें वाटर स्टोर ये कर लेता है। और लाइट जो है आपको यहाँ पर देखने को मिलती है, इसमें डिफरेंट डिफरेंट कलर्स की लाइट जलती है, जो आप चाहें तो ऑन या ऑफ करके इसको यूज़ कर सकते हैं। तो सारी चीज़ों की बात कर ली है, अब जल्दी से इसमें हम वाटर को डालते हैं और इसको पावर के साथ में कनेक्ट करते हैं और एक बार इसका वर्किंग टेस्ट करते हैं कि एक्चुअल में ये कैसा परफॉर्म करता है जब हम इसको यूज़ करेंगे। सो दोस्तों, हमने अपने फ़ैन को पावर के साथ में कनेक्ट कर दिया है और अभी इसको हमने डायरेक्टली यूएसबी के थ्रू पावर दे दिया है। और सबसे पहले हम लोग यहाँ पर फ़ैन को स्टार्ट करते हैं और चेक करते हैं यहाँ पर फ़ैन किस तरीके से वर्क करता है। तो यहाँ पर मैंने सिंगल क्लिक किया है और आप लोग देखिए फ़ैन जो है चालू हो गया है और एयर भी देने लग गया है और मुझे काफ़ी अच्छी हवा अभी आ रही है। और अभी ये अपने फर्स्ट यानी सिंगल स्पीड पे अभी चल रहा है। यहाँ पर थ्री लेवल ऑफ स्पीड का आपको मिल जाता है। तो हम स्पीड को इंक्रीज़ करते हैं यहाँ से। तो आप लोग देखेंगे अभी सिंगल लाइट जल रही है। तो मैंने दोबारा प्रेस किया तो आप लोग देखिए दो लाइट यहाँ पर ऑन हो गई है। और वापस से मैं तीसरी बार प्रेस कर रहा हूँ तो अब देख सकते हैं आप तीनों लाइट यहाँ पर जल गई है और फ़ैन अपनी फुल स्पीड में चल रहा है और काफ़ी अच्छी हवा आ रही है मुझे अभी फ़िलहाल। और अब हम मैं फ़ैन को ऑफ़ करता हूँ, इसके सेकंड वाले ऑप्शन की तरफ बढ़ता हूँ। तो यहाँ से हम स्प्रे को ऑन कर पाएंगे। तो स्प्रे को ऑन करके दिखाता हूँ कि किस तरीके से यहाँ पर इसमें से वाटर का स्प्रे निकलता है। तो इसको ऑन कर लेते हैं। तो ये आप देख पा रहे होंगे कितना अच्छा लग रहा है और काफ़ी अच्छी तरीके से यहाँ पर ये स्प्रे कर रहा है। अगर आप लोगों को दिखाई दे रहा होगा, मैं इस साइड घुमाता हूँ तो ये देख सकते हैं आप।
काफ़ी अच्छे से इसका स्प्रे वाला काम कर रहा है और अभी मैंने इसको एक बार प्रेस किया है तो सिंगल स्प्रे आप लोग देख सकते हैं इस तरीके से ये बाहर आता है। वाटर वेपर की तरह यहाँ पर ये बाहर निकलता है, जिससे आपके रूम को ये ठंडा कर दे। और अभी मैं यहाँ पर हाथ रख रहा हूँ तो यहाँ पर ठंडा ठंडा मुझे लग रहा है क्योंकि मैंने जो पानी डाला है इसके अंदर वो ठंडा ही डाला है, फ्रिज का पानी है जिसकी वजह से ठंडी यहाँ पर स्प्रे मेरे को देखने को मिल रहा है। उसके बाद मैं दोबारा प्रेस करूँगा तो आप लोग देखिए अब तीन में से यहाँ पर स्प्रे निकल रहा है। अगर आप देख पा रहे होंगे, मैं आपको थोड़ा ऊपर से दिखाता हूँ, ये देख सकते हैं तीनों में से अभी स्प्रे निकलना शुरू हो गया। और दोबारा प्रेस करूँगा तो अब देखिए ये सब में से यानी पांचों में से काफ़ी तेज़ी से यहाँ पर स्प्रे निकल रहा है। और अब मैं अगर बात करूँ इसके कि ये कितने समय तक यहाँ पर इसके अंदर पानी जो स्टोर है वो ख़त्म हो जाएगा, तो अगर आप सिंगल स्प्रे चलाएंगे तो अराउंड ये 10 से 12 घंटे तक चलेगा, जो कि बहुत अच्छी बात है। उसके बाद अगर आप इसको सेकंड वाली स्पीड पे चलाएंगे यानी तीन स्प्रे एक साथ यूज़ करेंगे तो भी ये 4 से 5 घंटे चलेगा, जो कि बहुत ही अच्छा टाइम है। और अगर आप सारे एक साथ चलाते हैं तब भी ये 2 से 3 घंटे यहाँ पर आपको स्प्रे करके देगा, जो कि बहुत ही बढ़िया है। और काफ़ी यहाँ पर ठंडी हवा यहाँ पर आ जाती है, सॉरी ठंडी हवा नहीं, ठंडा यहाँ पर स्प्रे, जो स्प्रे यहाँ पर फेंक रहा है उससे काफ़ी ज़्यादा ठंडा महसूस होता है। तो अभी जो ये स्प्रे कर रहा है विदाउट फ़ैन मैंने ऑन किया, स्प्रे कर रहा है। एक चीज़ मैंने जो नोटिस किया इसमें मुझे अच्छी नहीं लगी है, वो आपको बता देता हूँ। अभी आप लोग देखेंगे कितनी ज़्यादा पावर मिल रही है और स्प्रे जो है कितनी अच्छे तरीके से यहाँ पर ये कर रहा है। बट जैसे ही यहाँ पर मैं फ़ैन को ऑन करता हूँ तो स्प्रे की पावर जो है कम हो जाती है और आप लोग देखिए वो उतनी तेज़ी से स्प्रे नहीं करता है। और जैसे जैसे मैं फ़ैन की स्पीड तेज़ करते जाता हूँ तो यहाँ पर पावर जो है बढ़ जाती है और स्प्रे कम होना शुरू हो जाता है, उतनी तेज़ी से स्प्रे ये नहीं करता है। और तीसरे स्पीड पे कर देता हूँ तो बिल्कुल ही लो हो जाती है इसकी जो स्प्रे करने की पावर है, वो उतनी अच्छी तरीके से यहाँ पर स्प्रे नहीं कर रहा होता है। तो ये मैंने नोटिस किया है। तो यहाँ पर पावर थोड़ी और ज़्यादा होनी चाहिए थी, तभी जो स्प्रे है और साथ में जो फ़ैन है वो अच्छे से वर्क करता। और फ़ैन की स्पीड जो है, जो मुझे हवा आती है इस फ़ैन के थ्रू, वो भी उतनी ज़्यादा तेज़ नहीं है जितनी होनी चाहिए। मेरे अकॉर्डिंग थोड़ी सी और पावर इसके अंदर होती और ज़्यादा तेज़ अगर इसका फ़ैन चलता तो और ज़्यादा अच्छी हवा हमें देखने को मिल जाती। बट आपको बहुत ज़्यादा नज़दीक रखना पड़ेगा अपने, आप सिंगल पर्सन अगर इसको यूज़ कर रहे हैं तो आपको इस फ़ैन को काफ़ी ज़्यादा नज़दीक अपने पास में रखना होगा, तब आपको इसकी हवा जो है अच्छे से लग पाएगी। बट मैं उतना ज़्यादा रिकमेंड नहीं करूँगा कि आप इसको परचेज़ करें, क्योंकि थोड़े से और भी फैंस मिल जाएंगे आपको जिनकी पावर इससे ज़्यादा, इससे और ज़्यादा होगी, जिसमें आपको अच्छी हवा देखने को मिल जाएगी। बट यही चीज़ मैंने यहाँ पर नोटिस करी है कि अगर इसमें पावर ज़्यादा होती तो बहुत ही अच्छे से इसको बनाया गया, अच्छा बिल्ट है, सारी चीज़ें सारे फीचर्स बहुत अच्छे दिए गए हैं। बट फ़ैन की जो आउटपुट है, यानी यानी जो फ़ैन जो हवा यहाँ पर बाहर फेंकता है वो थोड़ा सा यहाँ पर लो है, और भी ज़्यादा लो जब हो जाता है जब हम और भी फीचर्स इसके यूज़ करते हैं। यानी अगर मैं अभी यहाँ पर स्प्रे को बंद कर दूँ तो फ़ैन जो है अब बहुत तेज़ चलने लग गया और अब बहुत अच्छी हवा मुझे आ रही है।
बट जैसे ही मैं इसको अनेबल करता हूँ, यानी दूसरे फीचर्स ऑन कर देता हूँ स्प्रे के फीचर्स को, तो फ़ैन की स्पीड जो है कम हो जाती है, जिसकी वजह से यहाँ पर जो हवा है वो उतने अच्छे से नहीं आ पाती है। तो ये एक प्रॉब्लम मेरे को देखने को मिली है। जितने ज़्यादा यहाँ पर फीचर्स दिए हैं उसके अकॉर्डिंग पावर यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा कम है। यहाँ पर आपको लाइट का भी ऑप्शन मिलता है, तो लाइट अगर आप अनेबल कर लेते हैं तो ये सारे फीचर्स यानी फ़ैन की स्पीड और ये जो यहाँ पर आपको स्प्रे देखने को मिल रहा है ये और भी कम हो जाता है, क्योंकि यहाँ पर लाइट भी यहाँ पर पावर ले रहा है और वो यूज़ हो रहा है। तो फाइव वॉट टू एम्पियर यानी दस वॉट के अंदर ये तीनों चीज़ें काम कर रहे हैं ना, तो जिसकी वजह से यहाँ पर आउटपुट आपको उतना अच्छा नहीं मिल पा रहा है। तो मैं यही बोलूँगा कि अगर आप कोई सिंगल चीज़ यहाँ पर यूज़ करेंगे, यानी सारी चीज़ें ऑफ करके सिर्फ फ़ैन यूज़ कर रहे हैं तो, तो आपको ये अच्छा आउटपुट दे देगा। या फिर आप सिर्फ स्प्रे यूज़ कर रहे हैं फ़ैन ऑफ करके, तब आप लोग देखेंगे। अभी देखिए स्प्रे जो है इतनी तेज़ी से नहीं कर पा रहा है, मैं आपको साइड से दिखाता हूँ, उतनी तेज़ी से स्प्रे नहीं कर पा रहा है। जैसे ही मैं फ़ैन ऑफ करूँगा आप देखिएगा स्प्रे देखिए आप कितनी तेज़ से यहाँ पर ये कर रहा है। तो क्योंकि इसको अब ये पूरा पावर मिल रहा है और यहाँ पर आउटपुट हमें अच्छा देखने को मिल रहा है। तो आप सिंगल कोई चीज़ अगर इसमें से यूज़ करेंगे तो डेफिनेटली बहुत अच्छे से परफॉर्म करेगा। अगर आपको सिर्फ फ़ैन चाहिए है, सिर्फ फ़ैन यूज़ करना है तो आप इसको ले सकते हैं, या फिर आप चाहते हैं सिर्फ आपको ये स्प्रे यूज़ करना है तो आप इसको ले सकते हैं। बट सारे फीचर्स एक साथ आपको यूज़ करने हैं तो डेफिनेटली मैं बोलूँगा कि ये उतना अच्छा ऑप्शन नहीं है कि आप इसमें इन्वेस्ट करें। और मैंने तो काफ़ी कम में इसको परचेज़ किया है, पंद्रह सौ रुपये में। तो अगर आप इसको और महंगा यानी दो हज़ार या दो हज़ार से ऊपर ख़रीद रहे हैं तो बिल्कुल वैल्यू फॉर मनी नहीं है, तो डेफिनेटली आप इसके लिए ना जाएं। बाकी इसका लिंक मैं नीचे शेयर कर दूंगा। आपको अगर सिर्फ फ़ैन फ़ैन यूज़ करना है या फिर सिर्फ स्प्रे यूज़ करना है तो आप इसको ख़रीद सकते हैं। आपको मैं लिंक नीचे दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से आप इसको परचेज़ कर पाएंगे। और यहाँ लाइट की बात करूँ तो लाइट आप यहाँ पर चेंज कर पाएंगे, आपको दिखा देता हूँ मैं। यहाँ पर आप आ, इसमें कुछ पावर का ये देखिए, सो यहाँ पर मैं लाइट की बात करूँ तो लाइट आप यहाँ पर चेंज कर पाएंगे। आप लोग देख सकते हैं अभी वाइट लाइट जल रही है, आप चेंज करेंगे तो ये अब हो गई है पर्पल में, ये रेड में, और यहाँ पर ये ब्लू में, और येलो, ग्रीन, फिर ब्लू और देन ऑफ. यानी काफ़ी सारे कलर्स के यहाँ पर लाइट मिल जाते हैं, जो कि जब आप लाइट बंद करेंगे तो काफ़ी अच्छा यहाँ पर दिखाई देता है। ये आप लोगों को मैं दिखा देता हूँ। एलेक्सा लाइट्स ऑफ।
ठीक है।
तो एक लाइट मैंने बंद कर दिया, अभी सिंगल लाइट जल रही है और इसमें आप देखिए कलर जो है काफ़ी अच्छी तरीके से आपको दिख रहा होगा। अब दोबारा से मैं कलर चेंज करता हूँ तो अब आप देख सकते हैं कितने अच्छे तरीके से यहाँ पर दिखाई दे रहा है कलर। तो यहाँ पर बहुत सारे लाइट मिलते हैं, आप चाहें तो इसको यूज़ कर पाएंगे। उसके बाद आप लोगों को मैं यहाँ दिखा देता हूँ, जैसे फ़ैन को आप ऑन करते हैं ऑन करने के बाद आपके पास यहाँ पर टाइमर का ऑप्शन है। आप इस टाइमर पे एक बार क्लिक करेंगे तो ये एक घंटे का टाइमर लग गया, दोबारा क्लिक करेंगे तो दो घंटे का टाइमर लग गया और तीन बार क्लिक करेंगे तो तीन घंटे का यहाँ पर यह टाइमर लग गया। तीन घंटे बाद ऑटोमेटिकली आपका जो फ़ैन है ये ऑफ हो जाएगा। तो ओवरऑल अगर फीचर वाइज मैं बात करूँ तो बहुत ही अच्छा फ़ैन है, बहुत अच्छे फीचर्स मिल जाते हैं और जो भी इसको बनाया गया है काफ़ी अच्छी बिल्ड क्वालिटी भी है, सारी चीज़ें मेरे को अच्छी लगी है। बट यहाँ पर जो आउटपुट है वो थोड़ा सा कम है, या यानी यहाँ पर जो पावर है वो ज़्यादा मिलनी चाहिए थी। यहाँ पर जो इनपुट जाता है पावर का वो फाइव what दस एम्पियर का नहीं जाना चाहिए था। फ़ैन हमें थोड़ा और पावरफुल मिलता तो हमें यहाँ पर अच्छा आउटपुट देखने को मिल जाता और इतनी ज़्यादा गर्मी में हमें उतनी परेशानी नहीं होती, क्योंकि इतनी ज़्यादा गर्मी में मुझे नहीं लगता कि ये आपके उतना काम आने वाला है। तो मैं बिल्कुल सजेस्ट नहीं करूँगा, बट आपको सिंगल चीज़ें यूज़ करनी है, यानी सिर्फ फ़ैन या फिर सिर्फ स्प्रे, तो आप डेफिनेटली इसको कंसीडर कर सकते हैं। मैं नीचे इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, वहाँ से आप जाके इसको परचेज़ कर सकते हैं। सो, मुझे उम्मीद है आप लोग को वीडियो अच्छी लगी होगी, इन्फॉर्मेटिव लगी होगी और मेरा ओपिनियन से आप सहमत है तो आप नीचे कमेंट में भी ज़रूर बता सकते हैं। और अगर आप लोग इसको यूज़ कर रहे हैं तो आप भी नीचे कमेंट में बताइएगा कि आपको ये वाला फ़ैन जो है कैसा लगा है। तो मिलेंगे अपनी नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।